आज हम buddha की डिफरेंट MUDRAS को डिस्कस करेंगे। जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने गंधारा आर्ट, मथुरा आर्ट और अमरावती आर्ट के बीच में डिफरेंस डिस्कस किया था। डिस्कस किया था हेलेनिस्टिक आर्ट क्या होती है और हेलेनिस्टिक का इन्फ्लुएंस मथुरा आर्ट पर किस तरह से पड़ा था। लास्ट लेक्चर में ये सब हमने डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करेंगे बुद्ध, buddha जो डिफरेंट उनके रिलेटेड MUDRAS हैं, जिस तरह से वो मेडिटेशन करते थे और कौन सी मुद्रा किस चीज़ को दर्शाती है, आज हम वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम भूमि स्पर्शा मुद्रा को देखते हैं। भूमि स्पर्शा मुद्रा क्या होती है, इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे हम। तो भूमि स्पर्शा मुद्रा क्या होती है, एक, ए, क्या होती है, राइट हैंड जो है वो हमारे ऐसे पाम की शेप में बना होता है। राइट हैंड आपके, अ, पैरों पर रखा होता है और ऊपर को खुला हुआ होता है, जबकि लेफ्ट हैंड क्या है, भूमि को दिशा में डायरेक्शन को दिखा रहा है। तो ये जो अर्थ की तरफ किए हुए है डायरेक्शन, तो इससे ये शो कर रहा है कि जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था तो जो अर्थ है वो सिग्निफाइज है, मतलब कि अर्थ उस में, अ, एक गवाह के रूप में हुई है। Calling the earth to witness the truth, मतलब जब मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ, सच प्राप्त हुआ, उस समय अर्थ जो है वो विटनेस हो रही है। तो इसलिए भूमि स्पर्शा मुद्रा जो सिग्निफिकेंस है भूमि स्पर्शा मुद्रा का, वो ये है कि calling the earth to witness the truth, मतलब जब ट्रुथ मुझे प्राप्त हुआ उस टाइम अर्थ जो है वो विटनेस बनी हुई है। तो ये मोमेंट था कि buddha को एनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ था। ये हमने डिस्कस किया। आप इसे चाहें तो पढ़ सकते हैं, मगर ये मुद्रा इतनी इम्पॉर्टेंट नहीं है, मगर आपको दो तीन MUDRAS के बारे में पता होना चाहिए, बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि भूमि स्पर्शा मुद्रा कैसे होती है दिखने में, आप देख सकते हैं, और भूमि स्पर्शा मुद्रा का सिग्निफिकेंस क्या है। बस ये दो तीन चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं। इन चीज़ों को अगर आप जान लेंगे, बार-बार पढ़ेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। हमने भूमि स्पर्शा मुद्रा के बारे में जाना, हमने जाना कि कैसे buddha को जब ज्ञा-, ज्ञान प्राप्त हो रहा है तो buddha जो है, buddha कह रहे हैं कि जो अर्थ है वो विटनेस है जब मुझे इनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ। अब ध्यान मुद्रा देख लो। ध्यान मुद्रा क्या होती है, योगा की फॉर्म में होती है। अक्सर हम इस योगा की इस पोजीशन में बैठते हैं, देखो एक हाथ के ऊपर एक हाथ है, पाम के हाथ में वो पाम की तरह, तो ये योगा की मुद्रा हो गई, इसे ये मेडिटेशन को इंडिकेट करती है। अब ये जो दिखाया गया है इसमें इन्होंने जो बताया गया है ये योगा की फॉर्म दर्शाती है। बोथ हैंड इन लैप, मतलब दोनों जो हैंड है एक लैप की फॉर्म में है, और both hand are shown touching in the tip thus forming a mystical triangle, एक ट्राइंगल फॉर्म करती है। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है कि, अ, जो buddha हैं वो स्पिरिचुअल परफेक्शन को प्राप्त कर रहे हैं। तो ये हो गया। मैंने जैसे बताया कि हर फॉर्म का एक सिग्निफिकेंस है। अगर आपको सिग्निफिकेंस पता है तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ईजिली कर ले जाएँगे। अब आप ये देखिए, अटेन आ स्पिरिचुअल परफेक्शन, मतलब आप जब योगा की फॉर्म में बैठे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं, तो आपने स्पिरिचुअल परफेक्शन को प्राप्त कर लिया है। तो final meditation under the Bodhi tree, buddha ने ये बोधि ट्री के पास बैठ के जो ज्ञान प्राप्त किया था, उस समय जो फाइनल मेडिटेशन किया था उसको ये दर्शाता है। ठीक है, अब वितर्का मुद्रा देख लो। वितर्का मुद्रा क्या होती? वितर्का मुद्रा में ऐसे हमारी जो लास्ट फिंगर होती है और अंगूठा होता है, ये मिले होते हैं वितर्का मुद्रा, और हमारा जो फिंगर वो सीने तक होती है, आप देखो सीने पे है। तो ये इसमें क्या वितर्का मुद्रा में दिखाया गया, ये टीचिंग एंड डिस्कशन को दिखाती है, इंटेलेक्चुअल डिबेट। मतलब ये वितर्का मुद्रा दिखाती है कि कैसे हम टीचिंग और डिस्कशन और इंटेलेक्चुअल डिबेट करते हैं, तो ये इस चीज़ को दर्शाती है। वितर्का मुद्रा हो गई। अभय मुद्रा, अभय मुद्रा बहुत इंपॉर्टेंट है। अभय मुद्रा अक्सर हमें हिंदू रिलीजन में भी देखने को मिलती है और इसकी इंपॉर्टेंस बहुत है आशीर्वाद के लिए। तो अभय मुद्रा क्या दिखाती है? अभय मुद्रा इंडिकेट फियरलेसनेस। के कह रहे हैं जब buddha को ज्ञान प्राप्त हो गया, आफ्टर एनलाइटनमेंट प्राप्त होने के बाद जो buddha ने मुद्रा, मुद्रा की पोजीशन हासिल की, मेडिटेशन की पोजीशन हासिल की, उसे अभय मुद्रा कहा जाता है। और ये अभय मुद्रा जिसमें क्या होता है, हमारा राइट हैंड जो है शोल्डर तक ऊपर होता है और ये दिखाता है कि buddha immediately after attaining the enlightenment, मतलब एनलाइटनमेंट के बाद जो buddha को एनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ उसके बाद फियरलेसनेस जो उनके अंदर आई उस चीज़ को ये दिखाता है। अभी इसमें अलग एक पॉइंट और उन्होंने जोड़ दिया है, symbolize strength and inner security, fearlessness to other as well. मतलब फियरलेसनेस भी दिखा रहा है, symbolize strength and inner security भी दिखा रहा है। अब धर्म चक्र, चक्र मुद्रा, अब धर्म चक्र परिवर्तन आपने हजार बार पढ़ा है कि धर्म चक्र परिवर्तन में क्या हुआ था, जब buddha ने फर्स्ट सरमन दिया था तो उस समय उस पोजीशन को धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। तो फर्स्ट सरमन जो प्रीच किया था उस समय जो मुद्रा उन्होंने हासिल की थी उसे धर्म चक्र परिवर्तन किया जाता है। हम जानते हैं फर्स्ट सरमन सारनाथ में दिया था और डीर पार्क उस जगह का नाम रखा गया, तो आज भी ये फेमस है। और धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा कैसी होती है ये देख लो, ठीक है। अंजलि मुद्रा, अंजलि मुद्रा में क्या दिखाते हैं कि रिस्पेक्ट दिखाते हैं। अंजलि मुद्रा में हाथ जोड़े जाते हैं नमस्कारम की फॉर्म में। नमस्कार जैसे इंडियन कल्चर में नमस्कार होता है उस तरह से होता है। इसमें ग्रीटिंग, डिवोशन और एडोरेशन होता है। मतलब इसमें दिखाया जाता है कि कैसे आप किसी को ग्रीटिंग दे रहे हैं, कैसे आप किसी को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, कैसे रिस्पेक्ट दे रहे हैं, ये अंजलि मुद्रा में दिखाया जाता है। आप अंजलि मुद्रा से नहीं समझ पाएँगे तो आप याद रखिए अंजलि को मैंने नमस्कार किया, बस। आप डिवोशन दे रहे हैं, आप रिस्पेक्ट दे रहे हैं। अब बोधिसत्वा की बात की इन्होंने। बोधिसत्वा क्या होते थे? ज्ञान प्राप्ति की पोजीशन पर पहुँच गए, निर्वाणा की पोजीशन पर पहुँच चुके हैं, मगर उन्होंने अपने निर्वाणा को त्याग दिया है। वो निर्वाणा को इसलिए त्याग दिया है क्योंकि वो अदर लोगों को भी निर्वाणा प्राप्त कर सकें, इसलिए उन्होंने दिखा दिया। ये महायाना व्हीकल जो होता है, बुद्धा का जो सेक्ट है महायाना, उसका ये जो बोधिसत्वा है एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, तो ये आपको याद रखना है। अब आगे देखते हैं हम उत्तरा बोधि मुद्रा। अब आगे उत्तरा बोधि मुद्रा है। मुद्रा बोध उत्तरा बोधि मुद्रा में सुप्रीम इनलाइटनमेंट को दर्शाता है। सिग्निफिकेंस क्या है कि इसमें सुप्रीम इनलाइटनमेंट हुआ था, क्या कहते हैं बुद्ध को। Mudra known as charging one with energy, it symbolize perfection. Perfection माने हो गया कि आपको किसी के बहकाने से आप बहकेंगे नहीं, किसी के भंग करने से आपकी सभा भंग नहीं होगी। इसे उत्तरा बोधि मुद्रा कहते हैं और ये आप देख सकते हैं उत्तरा बोधि मुद्रा कैसी होती है।